दोस्तों, आज हम नई वीडियो के अंदर आ चुके हैं C plus language में। C plus language में जैसे हम बहुत सारे प्रोग्राम्स बना रहे थे, बट कभी-कभी प्रोग्राम्स हमारा जो आउटपुट आता है वो एक ही लाइन में आता जाता है। तो आज हम कुछ चीज़ें ऐसी पढ़ेंगे जो प्रोग्राम के अंदर लाइन को ब्रेक या स्पेस सारी चीज़ें यूज हो सकती हैं, उसको बोलते हैं कांस्टेंट Literals, स्थिरांक और शाब्दिक। ठीक है, तो ये बहुत ज़रूरी है जिससे हम आपको आज की वीडियो में दिखाने वाले हैं सारी चीज़ें। ये चीज़ किस तरीके से क्रिएट करना है वो देख लीजिए। तो इस वीडियो को शुरुआत करने से पहले सबसे पहले लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, कमेंट कर दीजिए और इस चैनल पर फर्स्ट टाइम है तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन प्रेस कीजिए, जिससे आने वाली नोटिफिकेशन हमारी सबसे पहले आपके पास पहुंच जाएगी। प्रोग्रामिंग या किसी भी अन्य वीडियो जितनी भी हम बनाते हैं आपसे, इसलिए ठीक है। तो यहाँ पे आपको कोई भी वीडियो देखना है या कोई भी चीज़ सीखना है हमारे चैनल से तो आपको वीडियो पूरा देखना पड़ेगा, बीच में आपको स्क्रिप्ट नहीं करना है, पूरा आपको वीडियो चलते हुए देखना है, तभी आप सीख सकते हैं। पहली बार आपको वीडियो पूरा देखना है, देखने के बाद देन उसके बाद प्रैक्टिकली करना है और जैसे जैसे मैंने आपको यहाँ पे वीडियो के अंदर समझाया है उस तरीके से ही आपको अपने डेटा को बहुत अच्छे से करना है। ठीक है, तब भी आपको कोई डाउट या प्रॉब्लम्स आती है तो मेरा यहाँ पे <clears throat> नीचे कमेंट बॉक्स है, कमेंट बॉक्स में आप कोई भी क्वेश्चन को पूछ सकते हैं जिससे आपका हर तरीके से सॉल्यूशन मिल सके। ठीक है, तो चलते हैं, आप इस वीडियो को पूरा देखिए तभी आपको समझ में आएगा। तो यहाँ पे हम C plus के अंदर दो चीज़ें देखते हैं, आपका किस तरीके से ये लाइंस को ब्रेक करेगा, लाइंस को स्पेस करेगा, लाइंस के अंदर आपको न्यू लाइन लेना है। तो ये बहुत ज़रूरी है प्रोग्राम को बनाते समय। तो इसमें कांस्टेंट एंड Literals होते हैं, तो उनके अनुसार हम डेटा के प्रोग्राम्स को देख करके बना सकते हैं। तो सबसे पहले constant refer to fix value that the program may not alert and there are called, मतलब जो वैल्यू है वो फिक्स है पहले से ही, तो वो फिक्स वैल्यू से ही हम यहाँ पे क्या कर सकते हैं, कांस्टेंट एंड Literals कर सकते हैं। तो वो ही आपके चाहे वो इंटीजर पॉइंट में हो, जिसलिए मैंने यहाँ पर रखा है, चाहे तो वो आपके Literals इंटीजर हो सकते हैं। ठीक है, तो आपके इंटीजर भी होंगे, decimal भी होंगे, फ्लोट भी होंगे, सारी चीज़ें आपकी यहाँ पे अवेलेबल होगी। तो मैंने रखा है यहाँ पे an integer literals can be a decimal, octal, hexadecimal constant, a fix specify that the base of radix zero zero. ठीक है, तो कोई भी हो सकता है, उसमें कोई ऐसा वो नहीं रहता है कि जितना आपका Literals होगा शब्दांश होगा, स्थानांक होगा। तो अब वो आपके ऊपर डिपेंड करेगा कि आप किस वैल्यू को किस पॉइंट के अनुसार ले रहे हैं। तो यहाँ पे मैंने बहुत सारे ये literals रखे हुए हैं, कांस्टेंट रखे हुए हैं। यहाँ पे आप देख लीजिए इंटीजर के अंदर जैसे 212 है, तो ये यहाँ पे हमने एक एग्जांपल के अनुसार रख लिया है। जैसे octal है तो octal में आपका ये Legal हो जाता है, मतलब ये सपोर्ट नहीं करता है। तो आप उनको कितनी वैल्यू रखना है जिसके अनुसार जो हमने डेटा टाइप पढ़े थे उसके अनुसार हमारा ये डेटा टाइप शो होकर के रखे जाएगा। मेन बात है, ये तो आपकी थ्योरी है, तो थ्योरी में इतना ध्यान नहीं देना है। थ्योरा थ्योरी को तो आप उतना ही ध्यान देना है जितना मैं आपको समझाता जा रहा हूँ। सबसे ज़्यादा आपका यूजफुल है प्रैक्टिकली, तो प्रैक्टिकली आने लगेगा तो आपको समझ में आ जाएगा। तो ये तो मैंने वैल्यू रखी है, बस आपको देखना है स्लैश द्वारा कितना वैल्यू आ रहा है, कितना वैल्यू नहीं आ रहा है। ये स्लैश का आपका पॉइंट यूज हो रहा है कि ये स्लैश कितना यूज कर रहे हैं, ठीक है। तो ये decimal में कितना यूज कर रहा है, octal में कितना यूज कर रहा है, ये बताया गया है यहाँ पे, ठीक है। इंट में, hexadecimal में इंट में कितना यूज करता है, साइन इंट में कितना करता है, long इंट में कितना करता है। आप बात करते हैं फ्लोट पॉइंट literals की, तो ऐसे ही आपके फ्लोट पॉइंट में होगा, decimal होगा, फ्लोट होगा, इंटीजर होगा, क्योंकि फ्लोट क्या करता है आपका पॉइंट में वैल्यू को शो कराता है। ये हमने सारी चीज़ पढ़ चुके हैं किसमें, डेटा टाइप में, बट यहाँ पे इसलिए मैं बताता जा रहा हूँ क्योंकि जो प्रोग्राम बनाएंगे literals के अनुसार, तो यहाँ पे स्लैश भी हो सकता है, न्यू लाइन भी हो सकती है, मान के चलो स्पेस भी हो सकता है, तो इसलिए ये चीज़ें बनाई गई हैं। तो ये सारी चीज़ें बुलेंस literals हो सकते हैं जिसमें आपके ट्रू फॉल्स का यूज हो जाता है, Characters literals हो सकते हैं जिसमें कैरेक्टर हमने बहुत सारे कैरेक्टर के अंदर कोई भी डेटा ले सकते हैं, ठीक है। अब बात करते हैं मेन literals होते हैं, वो देख लीजिए जे वाले हैं यहाँ पे लिखे हुए हैं। ये यहाँ पे आपको दिख रहा होगा एस्केप इक्वेशन मीनिंग, तो यहाँ स्लैश है, डबल स्लैश दिख रहा है आपको यहाँ पे, और ये दिखा रहा है एक कैरेक्टर की स्लैश लेगा, मतलब स्लैश एक कैरेक्टर का। यहाँ पे ऊपर स्लैश कॉमा दिख रहा है तो कॉमा कैरेक्टर को यूज करने के लिए रहेगा। स्लैश डबल इन्वर्टेड कॉमा है तो डबल इन्वर्टेड कॉमा का यूज करेगा। स्लैश क्वेश्चन मार्क है तो क्वेश्चन मार्क का यूज करेगा, ठीक है। स्लैश ए है तो अल्टर और बेल का यूज करेगा, ठीक है। इसके बाद है स्लैश बी, ये बैक स्पेस का यूज करने के लिए काम करेगा। कब? स्लैश बी को यूज करेंगे अपने प्रोग्राम में। स्लैश एफ को यूज करेंगे तो फ्रॉम फील्ड, मतलब फील्ड जो भर रहे होंगे उसके आगे पहुंचेगा। स्लैश एन, स्लैश एन का मतलब होता है न्यू लाइन, वहाँ पे आपको प्रोग्राम के अंदर न्यू लाइन में आउटपुट चाहिए तो क्या करेंगे, स्लैश एन का यूज करेंगे तो हमारा क्या आ जाएगा, उसमें नाम के या कोई भी आउटपुट दे रहे हैं उसके अंदर हमारा न्यू लाइन से शुरू हो जाएगा आउटपुट। तो इस तरीके से literals और कांस्टेंट रहते हैं। इसमें और भी हैं यहाँ पे बहुत सारे, आर बराबर है रेंज रिटर्न होता है, ठीक है। टी बराबर हॉरिजेंटल टैप होता है, जो आपका कोई भी वर्ड लिख रहे हैं तो हॉरिजेंटल हो जाएगा, ठीक है। बी बराबर वर्टिकल टैप हो जाएगा वो आपका, और यहाँ से स्लैश लगा करके ट्रिपल ओ आएगा, वो octal number of three digit को शो करके दिखा देगा, ठीक है। ऐसे ही hexadecimal में आपको वन डिजिट मोर लेना है तो एक आपको slash button X double H का यूज करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये कुछ आपके क्या थे यहाँ पे सबसे ज़्यादा यूजफुल थे आपके literals एंड कांस्टेंट, ठीक है। तो यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ, ये सारी चीज़ें यूज करेंगे हम अभी यहाँ पे। तो आपको मैं एक दो यूज करके दिखा दूंगा तो आप आसानी से कर सकते हैं कोई भी प्रोग्राम में। तो अभी मैंने यहाँ पे दिखा दिया, शॉर्ट स्क्रीन लेना है तो जिसको ले सकता है वो, ठीक है। वैसे आपको वीडियो जो मिल जाएगी तो आपको सही समझ में आ जाएगा। इसके नीचे मैं लिंक में डिस्क्रिप्शन में आपको पीडीएफ फाइल भी इंक्लूड कर रहा हूँ, तो जिसको पीडीएफ चाहिए तो डाउनलोड कर सकते हैं पीडीएफ के अनुसार, ठीक है। हो गया यहाँ तक पॉइंट क्लियर। आप चलते हैं यहाँ पे प्रोग्राम बना के दिखाते हैं कि प्रोग्राम कैसे काम करेगा। तो प्रोग्राम से हमें क्या समझ में आएगा कि कोई भी प्रोग्राम बनाएंगे तब हमारा वो डेटा सही प्रॉपर समझ में आ जाएगा कि किस तरीके से हम उसको यूज कर पा रहे हैं। तो यहाँ पे मैंने एक प्रोग्राम से लिखा है hash include input output stream, int main function ले लिया है, कर्ली ब्रेसेस ओपन किया, ये सब हम प्रोग्राम बना चुके हैं। सी आउट के अंदर मैंने क्या लिखा है कि जो भी हम ले रहे हैं उसको आउटपुट में देना है। तो जैसे मैंने हेलो वर्ल्ड लिखा है, हम चाहते हैं कि हेलो हमारा लिखा रहे और स्लैश द्वारा हमारा न्यू लाइन के द्वारा क्या आ रहा है, यहाँ पे हमारा न्यू लाइन दे रहा है आगे, मात्र हमारा यहाँ स्लैश लगा दिया, स्लैश से एक वर्ड क्या हो गया, कैरेक्टर स्पेस हो गया। तो ऐसे कैसे काम करेगा वो हम आपको दिखाने वाले हैं स्लैश के अंदर, Literals के अंदर। तो ये सारी चीज़ें हम प्रैक्टिकली देखेंगे तो सही समझ में आ जाएगा। ऐसे ही स्ट्रिंग Literals हो सकते हैं, स्ट्रिंग में आपका डबल होगा, सिंगल होगा कैरेक्टर, ठीक है, स्पेस होगा उसमें। तो ये सारी चीज़ें कैसी हो जाएंगी आपकी, स्ट्रिंग Literals हो जाएंगे। यहाँ पे कोई भी लिख रहे हैं तो आपका ये क्या है, स्ट्रिंग ही तो है ये सारी चीज़ें। तो स्ट्रिंग में आपका यहाँ पे देखो ये लिखा हुआ है हेलो इनवाइटेड कॉमा, फिर आपका इनवाइटेड डियर और स्लैश लगा के आप इस तरीके से लिखेंगे तो आपका वो आंसर आ जाएगा हेलो डियर ईयर। तो इस तरीके से आपका कोई ना कोई डेटा कैसा रहेगा, एक डिफाइन बेस में काम करेगा। ऐसे ही आपका मान के चलो कोई डेफिनेशन से पार्ट आता है, डेफिनिंग, ठीक है, कांस्टेंट रहता है, तो आपका वो हैज डिफाइनिंग प्रोसेसर यूज करना पड़ेगा, जिसको हमने प्री प्रोसेसर बोला था। यहाँ पे देख लीजिए इस तरीके से इसको बोला था हैज जो फंक्शन है वो हमारा क्या कहलाता है, प्री प्रोसेसर कहलाता है। तो यहाँ पे हमने प्री प्रोसेसर को डिफाइन कर लिया है सबसे पहले न्यू लाइन को, तो आगे हमारा जो आउटपुट आएगा वो न्यू लाइन के अनुसार ही आएगा। अब यहाँ पे ये डेटा लिखा हुआ है जिसका मेरा आंसर आ रहा है, जैसे इसको मल्टीप्लाई करके हम दे रहे हैं किसका, एरिया में। तो एरिया में जो वैल्यू आ रहा है कितना आ रहा है यहाँ पे पचास और दस का मल्टीप्लाई करेंगे तो एरिया में क्या आएगा, न्यू लाइन पे हमारा पचास आंसर आ जाएगा, दस और पाँच का इंटू करने पर, ठीक है। तो नीचे यहाँ पे आपका यहाँ पचास आंसर आ रहा होगा। ऐसे ही यहाँ पे कांस्टेंट कीबोर्ड से यूज करेंगे तब भी आपका सेम प्रोसेस रहेगा, बट यहाँ पे अपना केयर आपका यूज हो जाएगा, कैरेक्टर स्ट्रिंग आपका यूज हो जाएगा। जैसे यहाँ पे मैंने कांस्टेंट लिखा और आपका केयर यूज हो गया, न्यू लाइन ले लिया, न्यू लाइन से आपका आंसर न्यू लाइन हो जाएगा। सेम प्रोसेस रहेगा, बस फंक्शन का अंतर आ गया है। यहाँ पे हम जो फंक्शन ले रहे हैं वो प्री प्रोसेसर के अंदर ले रहे हैं, तो प्री प्रोसेसर मतलब क्या होता है, मेन फंक्शन से पहले चलता है, तो मेन फंक्शन से हमने पहले चला दिया प्री प्रोसेसर मतलब हैज फंक्शन के अनुसार, ठीक है। अब बात करते हैं यहाँ पे नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या लिखा है, द कांस्टेंट कीवर्ड्स। तो कांस्टेंट कीवर्ड्स होते हैं वो कहाँ यूज होते हैं, आपके मेन फंक्शन के अंदर। तो एंड मेन फंक्शन ले लिया है, तो इन मेन फंक्शन के अंदर मैंने यूज किया है तो आपका आंसर इस तरीके से हो गया है। तो वो आपका प्री प्रोसेसर क्या होता है, मेन फंक्शन से पहले चलता है और बाद में क्या चलता है अपना ये वाला पार्ट चलता है, ठीक है। यहाँ तक समझ में आ गया भाई। तो ये प्रोसीजर है अपना। तो एक प्रोग्राम हम आपको दिखाते हैं किस तरीके से बनेगा और किस तरीके से आपका लिटरल्स एंड कांस्टेंट काम करेगा। तो यहाँ पे ये प्रोग्राम्स है अपना, ये पहला वाला। तो आपको हम दिखाते हैं कि किस तरीके से काम करेगा प्रोग्राम्स। तो सबसे पहले हम क्या कर लेते हैं, यहाँ पे जा कर के इसको मिनिमाइज़ कर लेते हैं। मिनिमाइज़ करने के बाद हम इसको एक प्रोग्राम के लिए क्या खोलते हैं, सी प्लस प्रोग्रामिंग हमारी चल रही है। तो सी प्लस यहाँ पर ये रखा है, डबल क्लिक करेंगे, डबल क्लिक करके इसको इग्नोर कर देते हैं। यहाँ से फाइल्स को हम न्यू फाइल ले लेते हैं और न्यू फाइल लेकर के विंडो को क्या कर लेते हैं, यहाँ से जूम कर लेते हैं, जिससे विंडो प्रॉपर आ जाएगी। अब हम आपको एक प्रोग्राम दिखाते हैं जिससे क्या होगा, आपकी प्रोग्रामिंग प्रॉपर समझ में आ जाएगा कि किस तरीके से हमने लिटरल्स को यूज किया गया है और किस तरीके से ये प्रोग्राम्स को शो कर पा रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे हम एक प्रोग्राम लिखेंगे और प्रोग्राम लिखने के बाद आपको आउटपुट शो करके दिखाएंगे कि किस तरीके से ये प्रोग्राम काम करेगा। तो यहाँ पे सबसे पहले हम जो प्रोग्राम के अंदर लिखते हैं वो लिखा जाता है हैज, प्री प्रोसेसर बोलते हैं जिसको हैज। तो ये आपको पहले से ही ध्यान रखना है कि मेन फंक्शन से ये प्रोग्राम पहले ही चलने वाले प्री प्रोसेसर होते हैं। तो हैज लिखेंगे शिफ्ट के साथ, ठीक है। हैज लिखना है, इंक्लूड लिखना है, इंक्लूड के बाद ब्रैकेट ओपन करना है, input output stream S T R E M stream अपना यूज होता है, डॉट हेडर फाइल यूज होगा किसमें, सी प्लस प्लस में, ठीक है। एंटर किया, फिर मैंने यहाँ पे एक और हैज ले लिया, हैज के अंदर मैंने दूसरा इंक्लूड प्रोसेसर ले लिया, प्री प्रोसेसर इंक्लूड, ठीक है। आपका ब्रैकेट ओपन किया, कॉनियो C O N I O conio dot H से मैंने हेडर फाइल से क्या कर लिया, इसको अटैच कर लिया आउटपुट के लिए, ठीक है। अब यहाँ पे क्या करते हैं, नेक्स्ट है हमारा इंट। सीधे हम एक फंक्शन अप्लाई कर लेते हैं इंट, और मेन फंक्शन से इसका यूज कर लेते हैं। Main function bracket open and close हो गया। अब कर्ली ब्रेसेस ओपन कर लेते हैं, ओपन कर्ली ब्रेसेस, और उसके बाद हम लिखते हैं सी आउट। सी आउट क्यों लिख रहे हैं, क्योंकि हमारा क्या करना है, सी आउट सी प्लस के लिए क्या होता है, प्रिंट का काम करता है। तो सी आउट लिया, ब्रैकेट ओपन कर लिए दो। इसके बाद हमने इन्वाइटेड कॉमा लगाया। इन्वाइटेड कॉमा में हम क्या लिखना चाहते हैं, जैसे मान के चलो हमने लिखा यहाँ पे हेलो, क्या लिखा, हेलो लिखा हमने। हेलो लिखने के बाद हमने क्या लगा दिया, स्लैश लगा दिया। स्लैश लगाने के बाद हमने क्या किया, यहाँ पे फिर लिखा टी वर्ड। क्या लिखा हमने, हेलो स्लैश टी, और फिर उसके बाद लिखा word, W O R D R O L D world, ठीक है। तो इस तरीके से आ गया। अब आगे हमने लिख लिया स्लैश न्यू लाइन और स्लैश एक और न्यू लाइन और ब्रैकेट क्लोज कर दिया और सेमी कॉलन क्लोज कर दिया। देन एंटर किया। एंटर करने के बाद रिटर्न वैल्यू ले लेते हैं। रिटर्न वैल्यू हमारी क्या थी, जीरो, तो हमने जीरो ले लिया, रिटर्न वैल्यू जीरो और सेमी कॉलन फिनिश कर लिया। देन कर्ली ब्रेसेस ओपन किया था, कर्ली ब्रेसेस क्लोज कर दिया। तो ये हमारा यहाँ तक पूरा प्रोसेसर बन गया। कितना, ये छोटा सा प्रोग्राम हमने क्रिएट कर दिया, किसका, एक Literals का एंड Constants का, जिसमें हम क्या आपको पढ़ाने वाले हैं। ये आपको दिख रहा होगा यहाँ पे स्लैश टी लिखा है, स्लैश एन लिखा है, स्लैश एन लिखा है। यही तो चीज़ हम आपको बताने वाले हैं कि जी किस तरीके से काम करेगा, ठीक है। तो यहाँ पे ये प्रोसीजर है वो प्रॉपर तरीके से आपका शो हो रहा है। तो इस तरीके से क्या कर रहा है, ये काम कर रहा है, बिल्कुल अच्छे से प्रॉपर आ रहा है डेटा के अनुसार, डेटा में समझ में आ गया। अब हम क्या करते हैं, यहाँ पे इसको सबसे पहले यहाँ पे जो डेटा लिखा है उसको हम क्या कर लेते हैं, सेव कर लेते हैं। जैसे हमारा ये प्रोग्राम से बन चुका है, बनने के बाद हमें क्या करना है, यहाँ से सेव करना है। सेव करेंगे किसके अंदर, सेव टू के, ठीक है। जैसे ही हमने सेव किया, सेव करने के बाद हमारा यहाँ पे क्या है, एक्सटेंशन आ चुका है और इसमें हम कांस्टेंट एंड लिटरेशन ले रहे हैं। तो सी एल लेके हम एक प्रोग्राम्स को क्या कर देते हैं, बना लेते हैं। ये हमारा प्रोग्राम्स बन चुका है। कंपाइल करके देखना है। कंपाइल करके हम देखेंगे कोई भी प्रोग्राम्स के अंदर एरर आ रहा है, नहीं आ रहा है, जीरो जीरो आ रहा है, देन एंटर कर दिया। अब हम रन करते हैं, रन करेंगे control plus F nine. Run करने के बाद विंडो में जाएंगे। विंडो में जाने के बाद हमारा क्या करना है, यूजर स्क्रीन पे जाना है। यूजर स्क्रीन पे जाएंगे तो हमारा क्या आ रहा है, हेलो और बर्ड। ये प्रोग्राम्स हमारा प्रॉपर तरीके से बन के तैयार हो चुका है।
समझ में आ गया? तो इस तरीके से कोई भी प्रोग्राम हम बनाएंगे तो यहाँ पे आपको दिख गया होगा कि जी हमने दिया था न्यू लाइंस, तो यहाँ पे दिया था आगे के लिए, जब आगे करेंगे तो न्यू लाइंस के लिए, बट हम पहले क्या रखा था, हमने थोड़ा सा स्पेस रखा था किसके अंदर, वर्टिकल के अंदर। तो ये डेटा हमने यहाँ पे यूज करे थे बहुत सारे टी, तो ये हमारा क्या बना दिया, हॉरिजॉन्टल टैब को यूज कर रहा है यहाँ पे। देख लीजिए जैसे हमने हॉरिजॉन्टल टैब को यूज किया है यहाँ पे, एक बार सेलेक्ट करके दिखा देते हैं जिससे आपको सही समझ में आ जाएगा। ये हॉरिजॉन्टल टैब को कर रहा है टी के हॉरिजॉन्टल टैब को। तो यहाँ पे हमारा आंसर क्या आ रहा है देख लीजिए, विंडो यूजर के अंदर जाएंगे स्क्रीन में तो ऑटोमेटिकली आपका देखो हेलो वर्ल्ड से आगे हॉरिजॉन्टल काम कर रहा है वर्ड को। इस तरीके से प्रोसीजर आपका डिफाइन हो जाएगा कोई भी प्रोग्राम के अंदर। तो समझ में तो आ रहा होगा आपको सही प्रॉपर तरीके से किस तरीके से प्रोग्रामिंग का यूज हो रहा है। अब मान के बात चलते हैं, यहाँ पे ही हम क्या कर देते हैं, न्यू लाइन स्लैश का यूज कर लेते हैं। तो जैसे मैंने न्यू लाइन यूज किया, न्यू लाइन यूज करने के बाद मैं यहाँ पे फाइल के अंदर जाऊँगा। फाइल के अंदर जाने के बाद फिर दोबारा सेव कर लेते हैं। सेव करने के बाद इसको कंपाइल कर लेते हैं। कंपाइल करके देख लेते हैं कोई एरर तो नहीं आ रहा है। एरर नहीं आ रहा है तो एंटर करना है। एंटर करके इसको रन करना है। रन करेंगे कंट्रोल प्लस एफ नाइन से, या फिर विंडो के अंदर जा कर के भी रन कर सकते हैं। अब विंडो के अंदर जाएंगे, अब हमको आंसर देखना है स्क्रीन। तो जैसे ही मैंने न्यू लाइन दिया था तो न्यू लाइन क्या आ गई हमारी, न्यू लाइन के नीचे आ गई। बर्ड कैसा आ गया, न्यू लाइन। पहले हमने क्या दिया था, टी हॉरिजेंटल। न्यू लाइन का मतलब होता है स्लैश एन, तो मैंने स्लैश एन ऊपर लिखा है, स्लैश एन हमने पढ़ा था न्यू लाइन के लिए। तो न्यू लाइन जैसे ही मैंने क्लिक किया तो क्या आ रहा है, हमारा नीचे कर्सर आ रहा है। तुरंत देख लीजिए, जैसे मैंने स्लैश एन वर्ल्ड लिखा है तो हेलो तो हमारा चल रहा है, हेलो को भी हमारा क्या ले लेगा, न्यू लाइन से ले लेगा। तो जैसे ही मैंने रन किया तो हमारा दूसरा प्रोग्राम से क्या आना चाहिए उसका आंसर। जैसे मैं रन करूं यहाँ पे, रन करने के बाद यहाँ से डेटा को देखूं तो यहाँ से आपका स्क्रीन में क्या दिखा रहा है, इस तरीके से हेलो वर्ल्ड को यूज करके दिखा रहा है। कैसा, आपका एक लाइन के नीचे। तो आपको डेटा तो समझ में आ रहा होगा कि किस तरीके से प्रोग्राम्स को बनाया जा रहा है और किस तरीके से प्रोग्राम्स को यूज हो रहा है। अब आप बात करें बी का, तो ये क्या करता है, बी बैक स्पेस होता है। इसको सेव कर लिया मैंने, सेव कर लिया, फाइल में जा कर के ये सेव हो गया। सेव होने के बाद मैंने यहाँ से कंपाइल करके देखा कोई एरर तो नहीं आ रहा, नहीं आ रहा तो एंटर कीजिए। एंटर करने के बाद फिर रन कीजिए। रन करेंगे तो हमारा प्रोग्राम रन हो गया। फिर देन उसके बाद हम यूजर विंडो के अंदर या स्क्रीन के अंदर जाएंगे तो हमारा ये बैक स्पेस हो गया, देखो पीछे की ओर। जब यहाँ पे हमारा क्या आ रहा था, टी शब्द दिया था तो मैंने स्पेस रखा था यहाँ पे हॉरिजॉन्टल में, बट हमने यहाँ बी यूज किया है तो बैक स्पेस कैसा कर दिया उसने, पीछे की ओर कर दिया, दोनों ज्वाइंट कर दिए, मिला दिए, मिला दिए मतलब हेलो और वर्ड को दोनों को बैक स्पेस का यूज कर लिया। तो ये क्या हो गया, बी के यूज हो गया।
तो इस तरीके से कोई भी प्रोग्राम के अंदर हम क्या कर सकते हैं, बना सकते हैं अपनी प्रॉपर विंडो को, कोई भी प्रोग्राम को, ठीक है। तो ए को मैंने ये यूज किया, ए को यूज करने के बाद फिर मैंने यहाँ पे सेव कर लिया। सेव करने के बाद यहाँ से कंपाइल करते हैं, कंपाइल करके देखते हैं कि प्रोग्राम सही काम कर रहा है या नहीं कर रहा है। सही कर रहा है, देन उसके बाद हम यहाँ से रन करते हैं। रन करने के बाद हमारा प्रोग्राम से विंडो के अंदर जाना है, फिर स्क्रीन पे जाना है। नेक्स्ट हमने लिखा है तो सेम वैसे ही हो गया जैसे पहले था वैसा हो गया यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे थोड़ा सा हमने क्या दिया, अल्टर और बेल, थोड़ा सा अल्टर करना था तो आगे थोड़ा सा स्पेस हो गया, थोड़ा सा रख कर के तो ए से हमारा क्या हो जाएगा, अल्टर बेल। समझ में आ रहा है। तो इस तरीके से कोई भी प्रोग्राम्स को हम क्या बना सकते हैं, यहाँ से अपने डेटा के अनुसार बहुत ही प्रॉपर तरीके से डेटा में कन्वर्ट करके डेटा को बना सकते हैं। तो यहाँ तक तो समझ में आ गया होगा प्रॉपर तरीके से। अब चलते हैं कोई दूसरा एक और नया प्रोग्राम बनाते हैं जिससे आपको सही समझ में आ जाएगा। अब देख लीजिए, ये हम एक और नया प्रोग्राम बनाने जा रहे हैं जिसमें क्या है, आपका प्री प्रोसेसर दिखाया गया है। यहाँ पे प्री प्रोसेसर आ रहा है डिफाइन न्यू लाइन के अनुसार। तो प्री प्रोसेसर के अनुसार कैसे बनाएंगे वो देख लीजिए। सबसे पहले मैं यहाँ पे प्रोग्राम से लिखता जा रहा हूँ, तो आप भी देखते जाइए किस तरीके से प्रोग्राम लिखा जा रहा है। सबसे पहले हम प्री फंक्शन के अंदर डिफाइन करेंगे सारे डेटा को, फिर मेन फंक्शन से उसको न्यू लाइंस के द्वारा कैसे काम करेगा वो दिखाते हैं। अभी हमने जो दिखाया था वो सिंपल था, अब थोड़ा सा हार्ड है ये प्रोग्राम्स। अब सबसे पहले हम लिखेंगे यहाँ पे प्री फंक्शन लिख लिया है, उसके बाद हम प्री फंक्शन फिर यूज कर रहे हैं। ये तो सब में लिखना होता है आपका dot input output stream header file और कॉन्यू डॉट एच, ठीक है। अब ये हम डिफाइन कर रहे हैं तो डिफाइन हम डेटा को क्या कर लेते हैं, यहाँ से प्री प्रोसेसर के द्वारा डिफाइन कर लिया और यहाँ से हमने एक कोई लेंथ ले लिया, L E N G T H, length ले लिया हमने यहाँ से टेन, ठीक है। उसके बाद हमने एक और प्री डिफाइन फंक्शन यूज कर लिया, डिफाइन, डिफाइन करने के बाद यहाँ से हमने एक और ले लिया bit, W I D T H, bit में ले लिया मान के चलो फाइव, ठीक है। उसके बाद फिर हमने एक और प्री फंक्शन डिफाइन कर लिया, D I F I N E define, ठीक है। और इसको हमने न्यू लाइन ले लिया, तो N E W new line L I N E, तो न्यू लाइन ले लिया और न्यू लाइन के अंदर हमने क्या किया, स्लैश के द्वारा न्यू लाइन हमने यहाँ पे इंक्लूड कर लिया। तो इस तरीके से हमने ये तो प्री प्रोसेसर बना लिया। बनाने के बाद हमें क्या करना है यहाँ पे इंट, अब हमारा प्रोग्राम से रन स्टार्ट होगा, सॉरी अब हमारा मेन फंक्शन से स्टार्ट होगा। ब्रैकेट ओपन करेंगे, उसके बाद कर्ली ब्रेसेस ओपन करेंगे, देन उसके बाद आप देख लीजिए यहाँ पे हमने इंट लिया, इंट के अंदर एक एरिया डिफाइन कर लिया, ठीक है, सेमीकोलन लगा दिया तो ये हमारा एरिया डिफाइन हो गया। देन उसके बाद हम क्या करते हैं, यहाँ पे एरिया को हमने लिया एरिया, और एरिया के अंदर हमने इक्वल टू लगाया, एरिया के अंदर हमने इक्वल टू लगाया। इक्वल टू लिखने के बाद लेंथ लिखेंगे सबसे पहले, एल ई एन, ठीक है, जी टी एच। ऊपर जैसे मीनिंग लिखी है वैसे ही हमें नीचे लिखना है, नहीं तो मिस्टेक हो सकती है। ओके, और बिट लिखना है, B I D T H, bit हो गया। और इस लाइन को फिनिश करने के लिए सेमीकोलन द्वारा उसको फिनिश कर दिया। तो इस तरीके से हमारा ये प्रोग्राम सब बन गया। ठीक है, अब इसमें थोड़ा सा और रह गया तो उसको भी लिख लेते हैं, फिर आपका पूरा प्रोग्राम तब आपको दिखाई देगा सही प्रॉपर। ठीक है, इसको थोड़ा सा ऊपर ले लेते हैं। अब हमने जो एरिया लिया है, अब एरिया को क्या करना पड़ेगा हमें, आउटपुट सी आउट की सहायता से हमें एरिया को आउटपुट की ओर ले जाना है और ब्रैकेट ओपन करना है और यहाँ पे हमें एरिया लिख देना है। ठीक है, तो एरिया को डिफाइन किया, सेमीकोलन लगा दिया सी आउट के अंदर। और सी आउट को हम क्या ले रहे हैं एक और, क्योंकि हमने अभी लाइंस को यूज किया है तो न्यू लाइन ले रहे हैं, तो न्यू लाइन ले लो। तो न्यू लाइन हमने ले लिया, तो न्यू लाइन हमारी यहाँ से इस प्रोसेसर के सही तरीके से आ चुकी है। तो इतना बनाने के बाद हमारा सेमीकोलन फिनिश होगा, लाइन को ब्रेक करेगा और उसके बाद आएगा रिटर्न वैल्यू। रिटर्न वैल्यू हम कितनी ले रहे हैं, जीरो सब में ले रहे हैं, और देन उसके बाद आएगा कर्ली ब्रेसेस क्लोज। तो ये हमारा प्रोग्राम से यहाँ से यहाँ तक पूरा बन के तैयार हो चुका है। तो ये प्रोग्राम्स हमारा बन के तैयार हो गया, देख लीजिए इस तरीके से हमारा डिफाइन हो गया प्री फंक्शन के अंदर। न्यू लाइन को डिफाइन कर दिया जिसमें क्या है हमारा डेटा सेव है। अब चलते हैं यहाँ से हम फाइल को सेव करते हैं। सेव करने के बाद यहाँ से सेव बटन पे जाएंगे। सेव बटन पे जाने के बाद हम क्या करेंगे, इसको एक्सटेंशन लिखा ही रहने देंगे और हम इसको यूज कर लेते हैं। तो हम प्री फंक्शन ले रहे हैं तो पी लिख देते हैं और एफ से सेव कर देते हैं, पी एफ से प्री फंक्शन द्वारा। ठीक है, तो ये हमारा सेव हो चुका है। अब इसको कंपाइल करके देखते हैं। Alt plus F nine compile जैसे ही करेंगे तो यहाँ पे बहुत सारे एरर्स आ रहे हैं। तो एरर्स देखते हैं। सबसे पहले तो एरर आ क्या रहे हैं तो वो हम एरर्स को देखते हैं। एरर जैसे ही देखेंगे तो बहुत सारे यहाँ पे गलतियाँ बता रहा है कि आपने जो लिखा है वो गलती लिखी है। ओ सी आउट, यहाँ पे हमने जो लिखा है सी आउट की स्पेलिंग गलत लिखी है, तो इसलिए उसने क्या बता दिया, गलती बता दिया है कि जो भी आप लिख रहे हैं इसमें मिस्टेक हो गई है तो उसको सुधार लीजिए। सी आउट अब सही है।
ठीक है, अब हम इसको सेव करते हैं दोबारा फाइल में जा कर के दोबारा सेव कर लेते हैं। सेव करके फिर हम क्या करते हैं, चेंज कर दिया हमने, और फिर दोबारा हम क्या करते हैं उस प्रोग्राम को सेलेक्ट कर लेते हैं, जिससे आप लोगों को सही प्रॉपर दिखाई देगा। ठीक है, अब इसको दोबारा हम सेव करने के बाद कंपाइल करके देखते हैं कहाँ प्रोग्राम में एरर आ रहा है। अभी भी एक एरर और बता रहा है, तो एंटर करते हैं। एंटर करने के बाद यहाँ पे सिंटैक्स में प्रॉब्लम्स आ रही है, मतलब हमने जो भी सिंटैक्स लिखा है वो कहीं ना कहीं थोड़ा सा मिस्टेक हो गया है और सही सिंटैक्स नहीं बता रहा है। तो बनी रहिए, अभी रुके आइए थोड़ा सा, इसको हम देखते हैं कहाँ पे दिक्कत आ रही है। तो जहाँ पे अपना एरर शो कर रहा है, जिसमें हमने न्यू लाइन पे देखा है, तो कहीं ना कहीं इसमें एरर शो कर रहा है वन। जैसे ही हम एंटर करेंगे, एंटर करने के बाद ये बता रहा है जो हमने सिंटैक्स लिखा है न्यू लाइन वाला वो गलत हो गया है कहीं ना कहीं। तो हम ऊपर से चेक कर लेते हैं पहले कहाँ पे हमारी गलती आ रही है न्यू लाइन पे। तो प्री फंक्शन जो लिखा है हैज define new line, new line में हमने खाली स्लैश छोड़ दिया है, बट हम यहाँ पे क्या लिख रहे हैं न्यू लाइन, तो एन और लिखना है। न्यू लाइन के लिए हमने क्या बताया था, स्लैश एन बताया था, तो स्लैश एन का ही अपन को लिटरेशन यूज करना पड़ेगा। देख लीजिए कैसे यूज करना है, यहाँ पे मैंने आपको बताया था, यहाँ पे जा कर के न्यू लाइन, न्यू लाइन के लिए देखो ये पढ़ा था अपने, न्यू लाइन के लिए क्या पढ़ा था स्लैश एन, तो हमने वहाँ पे क्या लिख दिया था खाली एन लिख दिया था, इसलिए वो रॉन्ग हो रहा था और गलती बता रहा था इसलिए। तो यहाँ पे क्या करेंगे, ये स्लैश एन लिखा है, स्लैश डायरेक्ट लिखा है, तो उसको क्या कर लेते हैं यहाँ पे एन और लिख देते हैं। एन लिखेंगे, एन लिखने के बाद अपन को कॉमा ऊपर वाला देना है, देन उसके बाद फाइल में जा कर के फिर सेव करना है। जैसे ही सेव करेंगे तो हमारा प्रोग्राम दोबारा सही तरीके से हो चुका होगा प्रॉपर। ठीक है, तो जैसे ये प्रोग्राम बन गया है, आप चलते हैं यहाँ पे हम अभी यूज कर रहे थे वहीं पर पहुँचते हैं, और पहुँचने के बाद फिर आपको रन करके दिखाते हैं कि, कि प्रोग्राम हमारा प्री प्रोसेसर का किस तरीके से डिफाइन हो गया है। ठीक है, और यहाँ पे गए प्रोग्राम्स के ऊपर पहुँच चुके हैं। ठीक है, आप देख लीजिए ये प्रोग्राम्स हमारा रन होगा, अब आ जाएगा आपको समझ में। तो यहाँ तक तो आपको सही समझ में आ गया होगा। अब करते हैं इसको कंपाइल दोबारा। कंपाइल जैसे ही किया तो अब हमारा पॉइंट जीरो जीरो दिखा रहा है, मतलब एरर नहीं है। एरर नहीं है तो हमें एंटर करना है। एंटर करने के बाद अब हमें रन करना है। रन करेंगे तो हमारा क्या बताएगा यहाँ पे, जैसे हमने लेंथ में प्री फंक्शन में लेंथ टेन दिया है और फाइव दिया है हमारा बिट, तो दोनों को हमने क्या है एक एरिया में इंटू करा दिया है और एरिया को आउटपुट दे दिया और लाइन के अनुसार एक चेंज कर दिए। तो हमारा आंसर क्या आएगा, इससे मल्टीप्लाई कर देंगे तो पचास आंसर आ जाएगा। तो यहाँ पे क्लिक कर लीजिए रन मोड में और विंडो में जा कर के इसको स्क्रीन पे जाइए, यूजर स्क्रीन के अंदर। जैसे ही यूजर स्क्रीन पे गए तो आंसर हमारा क्या आ रहा है, पचास आ रहा है, देख लीजिए आ रहा है। देन उसके बाद फिर हम इसको रन करते हैं, दोबारा रन करेंगे। रन करने के बाद फिर हम विंडो के अंदर जाएंगे, फिर यूज़र के अंदर जाएंगे तो हमारी लाइन ब्रेक कर रहा है, लाइन न्यू लाइन से आ रहा है कि नहीं आ रहा है। तो इस तरीके से हमारा डेटा कैसा चला जाएगा, न्यू लाइन से चला जाएगा। तो स्लैश मीन्स क्या होता है, न्यू लाइन।
यही चीज़ हमने वहाँ पे पढ़ा है, न्यू लाइन का किस तरीके से यूज करते हैं। तो ऐसे ही यहाँ पे आप जो प्री डिफाइंड फंक्शन की अंदर यूज कर रहे हैं उसी डेटा को आपको लिखना पड़ेगा। जैसे यहाँ से बी लिख रहे हैं तो बैक स्पेस यूज कर रहे हैं तो बैक स्पेस लिखना पड़ेगा। हॉरिजेंटल ले रहे हैं टी तो हॉरिजेंटल लिखना पड़ेगा। मतलब जिस यूज को ले रहे हैं उसी फंक्शन को आपको डिफाइन करना पड़ेगा, जिससे आसानी से, बहुत ही आसानी से आपका प्रोग्राम रन हो जाएगा। अब मान लीजिए मैंने फाइव की जगह पे यहाँ पे कुछ डेटा चेंज कर देता हूँ। जैसे फाइव की जगह पे मैंने कर दिया, मान के चलो दस कर दिया। अब दस का दस में इंटू होगा क्योंकि एरिया डिफाइन किया था अपन ने, ठीक है। टेन का टेन में इंटू होगा, एरिया देखते हैं। पहले तो हमने चेंज किया, उसको सेव कर लेते हैं। सेव करने के बाद कंपाइल करते हैं। कंपाइल में देख लेते हैं कोई एरर तो नहीं आ रहा है। एरर नहीं है तो एंटर किया। एंटर करने के बाद फिर हम रन करते हैं। रन करने के बाद फिर हम जाते हैं विंडो, विंडो के अंदर जाएंगे, यूजर स्क्रीन पे जाएंगे। यूजर स्क्रीन पे दो हमारे पहले से ही रन आ रहे थे जो हमने नहीं यूज करे थे। नेक्स्ट हमारा क्या आ रहा है, हंड्रेड, क्योंकि हमने सौ से सॉरी दस से इंटू दस कराया था तो हंड्रेड आ गया हमारा, न्यू लाइन से आ रहा है। तो इस तरीके से ये हमारा क्या कहलाएगा, Constant literal, literal. तो इस तरीके से हम स्ट्रिंग में भी यूज कर सकते हैं, फ्लोट में भी कर सकते हैं, कैरेक्टर में भी कर सकते हैं, जो भी नंबर ले रहे हैं उनमें भी कर सकते हैं। तो वो आपके ऊपर डिपेंड करेगा। जैसे मैंने हेलो वर्ल्ड लिखा था, नाम लिखा था किसी का, तो वो सारी चीज़ों में क्या आ रहा था वहाँ पे शो होकर के आ रहा था अपने एक डेटा के अंदर। तो कोई भी पॉइंट हम ले सकते हैं, बट अपने एक डेटा के अंदर ही सारा डेटा रहेगा, ठीक है। तो समझ में तो आ गया होगा आपको, कोई इसमें डाउट नहीं है। बहुत अच्छे से प्रोग्राम्स बना के दिखाया है, तो आपको सही समझ में आने के बाद ये प्रोग्राम्स आपको बनाना है पूरे वन बाई वन। बनाने के बाद फिर आपको इसको रन करके देखना है। रन करके देखेंगे तब आपको ये सही समझ में आ जाएगा। तो ऐसे ही आपका इस तरीके से ये वाला प्रोग्राम बन जाएगा। इस प्रोग्राम को क्या करना है, अंदर की ओर डिफाइन करना है, ठीक है। तो ये प्रोग्राम भी बन जाएगा। ये आपका होमवर्क है, ठीक है। सेम प्रोसेस रहेगा। उसको हमने क्या किया है, ऊपर की ओर लिया है और इसको नीचे की ओर लिया है, बस इतना ही अंतर है। इसके मेन फंक्शन के अंदर डिफाइन होगा ये वाला, और इसमें हम क्या कर रहे थे, मेन फंक्शन से ऊपर डिफाइन कर रहे थे, क्योंकि प्री प्रोसेसर यूज हो रहा था। प्री प्रोसेसर मतलब होता है कि ये आपका मेन फंक्शन से पहले, ये हैज फंक्शन लिखे हैं सारे कैसे हैं, प्री फंक्शन। और ये कैसा है अपना, ये आपका ये पहले से ही फिक्स रहता है, कांस्टेंट ये कैसा है, फिक्स है। तो यहाँ पे हमने क्या किया है, जो हमारा मेन फंक्शन है उसके अंदर हमने इसको क्या किया है, फिक्स किया है। तो ये भी हमारा डेटा सेम आएगा, आंसर सेम रहेगा, बट अंतर कहाँ आ जाएगा, आपका डेटा के अंदर आ जाएगा। प्री फंक्शन में ले रहे हैं तो ऊपर रहेगा मेन के, और आपका कौन कांस्टेंट कीबोर्ड के अंदर ले रहे हैं तो उसके अंदर रहेगा मेन फ़ंक्शन के अंदर। ठीक है, तो इतना बहुत है आज के लिए। Thank you very much. फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ऐसी वीडियो देखने के लिए बने रहें हमारे यूट्यूब चैनल पर और देखते रहें, सारे वीडियो को वन बाई वन वॉच करते रहें। और इस वीडियो को सबसे ज़्यादा आपको शेयर करना है ताकि हमें भी ऐसी वीडियो क्रिएट करने का अच्छे से समझ में आता है कि आप लोगों को जो चीज़ सिखाई जा रही है वो प्रॉपर तरीके से समझ में आ रहा है, जिससे हमें ये बेनिफिट होता है कि जो चीज़ हम आपको पढ़ा रहे हैं वो प्रॉपर तरीके से आपको मिल रही है। तो इसलिए हमें और वीडियो क्रिएट करना होगा और क्लासेस और अटेंड करना होगा, इसलिए हम ऐसी वीडियो आपके लिए टेक्निकल प्रोसेस में बताते जा रहे हैं। तो हमारे प्लेलिस्ट में सारी चीज़ें रखी गई हैं, वन बाई वन आप देख सकते हैं पूरी प्रोसेस को और एक एक करके प्रोग्राम्स को रन कीजिए। कोई भी डाउट आता है तो आप कमेंट के अंदर पूछ सकते हैं, कोई इसका इशू नहीं है। जितना आप पूछेंगे उतना आपका बेनिफिट होगा, जितना प्रैक्टिकली करेंगे तब भी आपका बेनिफिट होगा। ठीक है, थैंक यू वेरी मच. और सबसे पहले इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, कमेंट कर दीजिए और इस चैनल पर फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, जिससे क्या होगा बेल आइकन प्रेस कर लीजिए आल वाला, जिससे हमारी कोई भी नोटिफिकेशन आएगी वीडियो की सबसे पहले आपके पास पहुंचेगी और तुरंत आपको वीडियो मिलेगी, जिससे कोई भी क्लास मिस नहीं होगी। Thank you very much.